दोस्तों, एक ज़रूरी सूचना आपको देनी है। शाम को आठ बजे मैथमेटिक्स की लाइव क्लास चल रही है, उसे देखना मत भूलिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरे फोल्डर का लिंक दिया है, देख लीजिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा जो indian polity का लेक्चर है, ये लेक्चर नंबर 93 होगा। इससे पहले 92 लेक्चर हमने पढ़ा दिए, जरूर देख लीजिएगा। आज के इस लेक्चर में वित्तीय आपातकाल पढ़ने वाले हैं। देखिए, जो हमारा आपातकाल जो चैप्टर था, इमरजेंसी जो प्रोविज़न संविधान के भाग 18 में जो दिए गए हैं, आर्टिकल तीन सौ बावन से 360, ये तीन वीडियो बने हैं टोटल। पहले वीडियो में आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत नेशनल इमरजेंसी आपको पढ़ाया, दूसरे वीडियो में आर्टिकल 356 के तहत जो राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है, जो सबसे विवादित है और बहुत डिटेल में बताया गया, और एस आर बोम्मई केस भी इसमें हमने डिस्कस किया, वो भी आप देख लीजिएगा। और आज हम आर्टिकल 360 के तहत जो वित्तीय आपातकाल लागू किया जाता है वो हम पढ़ेंगे। हालांकि अभी तक हमारे भारत में ऐसी स्थिति उत्पन्न नहीं हुई है कि हमें वित्तीय आपातकाल लगाना पड़े, Financial Emergency घोषित करना पड़े, अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। फिर भी इसके बारे में पढ़ना ज़रूरी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो देखिए, आर्टिकल 360 है वित्तीय आपातकाल। आखिर देश के अंदर जब वित्तीय आपातकाल लगाया जाएगा या भगवान करे ना लगाया जाए, तो क्या कारण होने चाहिए, किस आधार पर यह लगाया जा सकता है। आर्टिकल 360 में ये कहा गया है कि आर्टिकल 360 के तहत राष्ट्रपति को वित्तीय आपातकाल की घोषणा करने की शक्ति प्रदान की गई है। सबसे पहला प्रश्न तो यही उठता है कि किसके पास शक्ति है, राष्ट्रपति के पास शक्ति है कि वित्तीय आपातकाल घोषणा कर सकते हैं वो। हालांकि आर्टिकल तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन जो आपने पढ़ा उसमें भी यही कंडीशन है। इसके अलावा ये कहा गया है कि अगर राष्ट्रपति को ये लगे, ये इस बात से वो संतुष्ट हो जाएं कि देश में ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है कि भारत की या भारत के किसी क्षेत्र की जो वित्तीय स्थिति है वो खतरे में आ चुकी है, तो वो क्या कर सकते हैं, वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं। ठीक है, तो ये भी नोट कर लीजिए कि अभी तक ऐसी स्थिति उत्पन्न नहीं हुई है कि हमें वित्तीय आपातकाल लगाना पड़े। ठीक, अब देखिए, अब दूसरा ये होता है कि एक बार मान लीजिए राष्ट्रपति ने वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर दी, तो क्या हमेशा के लिए होगा? नहीं। बाकी जो पहले कंडीशन बताई थी वही यहाँ भी लागू होगी कि एक बार राष्ट्रपति ने वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर दी है तो घोषणा की तिथि से दो महीने के अंदर अंदर संसद के दोनों सदनों के द्वारा साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित होना चाहिए, अर्थात अनुमोदन करना चाहिए, स्वीकार करना पड़ेगा संसद के दोनों सदनों को, तभी ये हो पाएगा। ये प्रश्न उठता है कि अगर बाई चांस मान लीजिए दो महीने से पहले ही लोकसभा भंग हो जाती है, हालांकि राज्यसभा भंग होगी नहीं क्योंकि वो स्थायी सदन है, लोकसभा दो महीने से पहले ही भंग हो जाती है और लोकसभा ने अपना जो है स्वीकृति अनुमोदन दिया ही नहीं है, तब क्या होगा? तो होगा क्या, कोई दिक्कत नहीं है। आपको मालूम ही है कि जब नई लोकसभा का गठन होगा तो नई लोकसभा की जो पहली बैठक होगी उसके तो तीस दिन तक वित्तीय आपातकाल वित्तीय आपातकाल की स्थिति बनी रहेगी। ठीक है, उसके बाद ऑटोमेटिक ये समाप्त हो जाएगा। अगर जो नई लोकसभा आई है उसने अनुमोदन कर दिया तब तो ठीक है, ये वित्तीय आपातकाल लगा रहेगा। अगर उसने अनुमोदन नहीं किया तो तीस दिन तक ये रहेगा, उसके बाद अपने आप ही समाप्त हो जाएगा। अब मान लीजिए संसद के दोनों सदनों ने अनुमोदन कर दिया, तब कितने टाइम के लिए रहेगा? याद रखिए, नोट लिख लीजिएगा कि ये हमेशा के लिए रह सकता है, अनंत समय तक रह सकता है। ये समाप्त तभी होगा जब राष्ट्रपति दोबारा से घोषणा करें कि हाँ वित्तीय आपातकाल की जो स्थिति थी इसे वापस लिया जाता है। ठीक है, लेकिन इससे पहले आपने आर्टिकल तीन सौ बावन पढ़ा, तीन सौ साठ पढ़ा, उसमें क्या होता था, छः छः महीने के लिए बढ़ाया जाता था। ठीक है, एक बार छः महीने के लिए लागू किया जाता था, फिर से संसद को अनुमोदन करना पड़ता था, लेकिन यहाँ पे नहीं है। एक बार संसद ने अनुमोदन कर दिया, उसके बाद ये हमेशा के लिए रह सकता है, इसे समाप्त राष्ट्रपति ही कर सकते हैं, या लोकसभा में प्रस्ताव लाया जाए इसे समाप्त करने का, तब हो सकता है। ठीक है, तो याद रखिए ये बातें थी। अब घोषणा का प्रभाव क्या पड़ेगा? अगर देश के अंदर वित्तीय आपातकाल की स्थिति जो है घोषणा कर दी गई है तो प्रभाव क्या पड़ेगा? अब होता क्या है, राष्ट्रपति जो होते हैं वो वेतन और भत्तों में कटौती के आदेश दे देते हैं। ठीक है, जो केंद्र सरकार के अधीन काम कर रहे हैं कर्मचारी हों चाहे अधिकारी हों, उनके वेतन भत्ते में कटौती के आदेश दे दिए जाते हैं। और इसी प्रकार के निर्देश राज्यों को दे दिए जाते हैं कि राज्य सरकार के अधीन जो काम कर रहे हैं व्यक्ति कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी, उनके वेतन और भत्ते में कटौती की जाए। ठीक है, ऐसा किया जा सकता है। इसके अलावा राज्य विधानमंडल में जो पारित होने वाले धन विधेयक हैं वो राष्ट्रपति के पास विचार के लिए अवश्य भेजे जाएंगे, ऐसे नहीं पास होंगे, क्योंकि जो धन विधेयक होते हैं वो पैसों से संबंधित होंगे, तो इसलिए पैसे कहीं फालतू राज्य सरकार तो नहीं खर्च कर रही है, तो राज्य विधानमंडल में जो भी धन विधेयक लाया जाएगा वो भले ही राज्य विधानमंडल में पास हो जाए, मगर जाएगा उसके बाद राष्ट्रपति के पास, राष्ट्रपति स्वीकृति देंगे तभी जाकर वो पास होगा, अदर अन्यथा नहीं। एक नोट लिख लीजिएगा कि वित्तीय आपातकाल की जब स्थिति होती है तो राज्य की सरकार और विधानसभा को निलंबित नहीं किया जाता। ये आपको मालूम है, राज्य की सरकार और विधानसभा को निलंबित इससे पहले वाले टॉपिक में आपने पढ़ा होगा, आर्टिकल 356 के तहत जो राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है तब निलंबित किया जा सकता है, यहाँ पर नहीं। और मौलिक अधिकारों पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता। मौलिक अधिकारों पर प्रभाव आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत जो नेशनल इमरजेंसी लागू की जाती है तभी प्रभाव पड़ता है। उसके अलावा ना आर्टिकल 356 के तहत राष्ट्रपति शासन में लागू हो ये प्रभाव पड़ता है और ना ही वित्तीय आपातकाल की स्थिति में मौलिक अधिकारों पर कोई प्रभाव पड़ता है। ठीक है, याद रखिएगा। ठीक है, याद रखिएगा, यही है वित्तीय आपातकाल की स्थिति और अभी तक देश में ऐसी स्थिति उत्पन्न नहीं हुई है, ये नोट कर लीजिएगा। होप आपको समझ में आ गया होगा। कोई डाउट है तब भी बताइएगा कमेंट करके। स्क्रीन पर चार लेक्चर हैं, देख लीजिएगा। संविधान का भाग अट्ठारह अब समाप्त हो चुका है। ठीक है, इसके बाद पढ़ते हैं संविधान का भाग उन्नीस।